हाई फ्रेंड आपका स्वागत है इस नए वीडियो में और आज का मुना टॉपिक है अबाउट हाउट आपाउट हाउट हाउट फाइंड दे नमबर ऑफ इवन नमबर एन और नमबर इन गिवन एरे राइट तो जैसे हम क्या करते हैं पहले इंट में में हम चालू करते हैं ह दोनों को इनिशलाइज कर दिया टू दी वैल्यू जीरो और हमने एक एरे को डिफाइन कर लिया विद फाइव एलिमेंट अब हम क्या करते हैं एक फॉर लूप रंद करते हैं फ्रॉम आई इकोल टू जीरो लेस देन फाइव तक प्लस प्लस आई प्लस प्लस राइट तो हैके वैल्यू से हाइए यह 5 वैलिउस हाएंगी हम सक्षे कैने एके अलग-अलग इंडेक्स के लिएए counter even or odd जो variables है वो हमारे काम कैसे करेंगे counter के रूप में काम करेंगे तो हम क्या करते हैं पहले एक condition लगाते हैं कि array का index i है that उसको हम कर रहे है mod2 right मतलब इसको हम 2 से divide करेंगे तो remainder के आएगा equal to equal to 0 किया मनलब यह even number होगा इस index पर तभी 2 से divide करने में उसका remainder 0 आएगा तो हम even plus plus कर लेंगे पहले value 0 थी even plus plus से value हो जाएगी even अगर वह even नहीं है तो वह odd number होगा okay but obvious है तो हम else से कर लेंगे odd plus plus okay और ऐसे i equal to 0 से लेके 4 तक यह run होगा क्योंकि less than 5 है scanf से हम values लेंगे और if else हम check करेंगे क्यों value positive sorry even है कि odd है एक पर यह पूरा for loop खतम हो गया five times run करके तो हमें values मिल जुगी है number of even numbers और number of odd numbers की in this array और हम उसे printf से print करा लेंगे और बाल में return 0 से हम end कर लेंगे program को इस program को मैं run करके दिखाता हूं ओके यह अभी हम इसमें values enter कर लेते हैं जैसे हम हमने जैसे हम कर लेते हैं इसमें एक और value enter करेंगे जैसे five और बाकी सारी चार values हम क्या करते हैं even values enter कर लेते हैं राइट 22 14 26 और चौथी value हम कर लेते हैं 886 ओके चार even values तो हमें number of even numbers 4 number of odd numbers 1 आ गया और इसी तरह हम इसको और अलग sets of inputs के रण करके देख सकते हैं और आज के वीडियो के लिए बस इतना ही सा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like the video and subscribe to our channel आशुतो शास्वानी ट्रिपल आई टिन थैंक यू सो मच कर वीडियो के जिते हैं